दोस्तों क्या आपने कभी किसी उन्ट को बात करते हुए सुना है क्या आपने किसी उन्ट को फर्याद करते हुए सुना है अगर नहीं सुना है तो आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देख ले क्योंकि इसमें हम आपको एक ऐसे उन्ट के बारे में बताने वाले है जिसके बारे में जानकर यकीनन आप लोग भी हैरान और परेशान हो जाओगे और आप कमेंट बॉक्स में सुभान अल्ला लिखे बगैर नहीं रहोगे और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो दिल से इस वीडियो को लाइक कर दे तो आईए दोस्तों शुरू करते हैं वीडि में आ पहुंचा यानि के एक उन्ट अल्ला के नभी की बारगाह में आया और आकर वो आपके सर मुबारक के पास में खड़ा हो गया और फिर वो उन्ट आपके कान मुबारक के करीब होकर आपसे कुछ कुछ कहने लगा जैसे की वो उन्ट अल्ला के प्यारे नभी हजरत मु मुहम्मद मुस्तफा ﷺ के कान मुबारक में कोई बात तक कह रहा हो। उंट की बातों को सुनकर अल्लह के प्यारे नबी। मुहम्मद मुस्तफा ﷺ ने फरमाया ए उंट पुर सकून हो जा अगर तू सचा है तो तेरा रब तुझको फाइदा देगा। लेकिन अगर तू जूटा है तो तुझे इस जूट की सजा मिलेगी। ए उंट बेशक हमारी पनाह में जो भी कोई आ जाता है तो अल्लह ताला उसे अपने अमन और अमान में ले लेता है। और हमारे दामन में पनाह लेने वाला कभी भी नामुराद नहीं होता है। तू ये ये उंट आपसे क्या वर्याद कर रहा है। तो इस पर अल्लह के पैरे नबी हजरत महम्मद मुस्तफा ने रिशाद फरमाया कि इस उंट के मालिकों ने इसको जिबाह करके इसका गोश्ट खालेने का इरादा कर लिया है। इसलिए ये उंट उनके पास से भाग कर यहां तक आ गया है। और अब ये उंट आपके नबी से मदद की फर्याद कर रहा है। दोस्तों हज़रत तमीमदारी रजी ललाह उनो फर्माते हैं कि अभी हम गुफ्तगु फर्मा ही रहे थे कि इतने में हमने देखा कि उस उंट के मालिक بھی हमारी तरफ चलते आ रहे थे। जब उस उंट ने अपने मालिकों को अपनी तरफ आते हुए देखा तो वो उंट फिर से अल्हा के पैरे नबी सल्लाला अलेहोसलम के सर मुबारक के करीब हो गया और वो उंट आपके पीछे छूपने की कुशिश करने लगा फिर उस उंट के वो मालिक हमारे करीब आए और आकर अर्ज़ करने लगे या रसुल आल्ला अलेहोसलम ये हमारा उंट तीन दिनों से हमारे पास से भागा हुआ है और आज हमारा ये उंट आपकी खिद्मत में मिला है तो ये सुनकर अल्ला के प्यारे नभी हजरत मुहम्मद मुस्तफा सललला अलेहोसलम ने फरमाया कि ये उंट मेरे सामने आप लोगों की शिकायत कर रहा है इसका कहना है कि ये तुम्हारे पास में कई सालों तक पला बड़ा है जब गर्मी का मौसम आता था तो तुम लोग घास और चारे वाले इलाकों की तरफ इस पर सवार होकर चले जाते थे और जब सरदी का मौसम आ जाता था तो तुम फिर इसी उंट पर सवार होकर गर्मी इलाकों की तरफ कूच कर जाते थे लेकिन अब जब ये उंट इस खस्ता हालत की उम्र में पहुँच गया है तो अब तुम लोगों ने इस उंट को जिवा करके इसका गोश्ट खालेने का मनसुवा बना लिया है अब तुम इसको जिवा करना चाह रहे हो तो ये सुनकर उंट के मालिकों ने अर्ज किया कि खुदा की किसम या रसुल आल्ला अलिही वसल्म ये बात बिलकुल इसी तरह से है जिस तरह से आपने बयान फरमाई है ये सुनकर अल्ला के पैरे नबी हजरत महम्मद मुस्तिफा सल्ल लाहु ताला अलिही वसल्म ने फरमाया आई लोगो एक अच्छे खिदमत गुजार को उसके मालिकों की तरफ से क्या यही जजा होती है इतना सुनते ही वो अर्जगुजार हुए और कहने लगे या रसुल लाहु ताला अलिहोसलम अभ हम इस उंट को ना ही बेचेंगे और ना ही अब हम इसे जिबा करेंगे लेकिन फिर आप ताला अलिहोसलम ने उन मालिकों से उस उंट को सौ दिनार में खरीड लिया और फिर आपने फर्माया कि ऐ उंट चला जा आज से तू अल्ला ताला की रजा की खातिर आजाद है ये देखकर फिर उस उंट ने अपना मोह आप सलिल्लाहु ताला अलेहुसल्म के सर मुबारक के करीब किया और फिर कोई बात आप से कहने लगा उंट की बातों को सुनकर अल्ला के प्यारे नबी सलिल्लाहु ताला अलेहुसल्म ने फरमाया आमीन फिर दूसरी दफ़ा उस उंट ने आप सलिल्लाहु ताला अलेहुसल्म के कान मुबारक में फिर से दुआ की तो आपने फिर से फरमाया आमीन फिर उस उन्ट ने तीसरी दफ़ा दुआ की तो आपने फिर फरमाया आमीन लेकिन जब चौथी दफ़ा उस उन्ट ने दुआ की तो इस बार उन्ट की बातों को सुनकर आपके दाड़ी मुबारक आंसों से तर हो गए हजरत तमीमदारी रजिया नहों फरमाते है कि ये देखकर हमने अर्ज किया या रसुल आपसे क्या कह रहा है तो ये सुनकर आप आपसल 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 ने फरमाया कि इस उन्ट ने पहली दफ़ा मुझे से कहा आई नबी करीम सलिल्लाहु ताला लियुसल्म अल्ला आपको इसलाम और कुरान की तरफ से बहतरी जज़ा अता फरमाए तो मैंने ये सुनकर कहा आमीन फिर इस उन्ट ने दूसरी दफ़ा कहा आई अल्ला के रसूल आपकी उम्मत के दिल से खौफ को इस तरह से दूर फरमाए जिस तरह से आपने मेरे दिल से खौफ को दूर फरमाया है तो ये सुनकर फिर मैंने आमीन कहा फिर तीसरी दफ़ा इस उन्ट ने मुझे से कहा कि ऐए अल्ला के रसूल, अल्ला ताला दुश्मनों से आपकी उम्मत के खून को इसी तरह से महफूज रखे, जिस तरह से आपने मेरे खून को महफूज रखा है, तो ये सुनकर भी मैंने कहा आमीन, मगर फिर चौथी दफ़ा इस उन्ट ने मुझे से कहा, ऐए अल्ला के रसू अल्ला ताला आपकी उम्मत के दर्मियान जंग औ जदाल को पैदा ना होने दे, तो ये सुनकर मैं गमजदा हो गया, और मेरी आखों में आसू आ गए, क्योंकि यही दुआए मैंने भी एक मरतबा अल्ला की बारगा में की थी, उस वक्त अल्ला ने मेरी पहली तीन मगर आखरी दुआ कबूल करने से मना फर्मा दिया था, उसके बाद हजरत जिबराईल अल्ला की तरफ से मेरे पास में ख़वर लेकर आए, और कहने लगे, आए अल्ला के रसूल, आपकी ये उम्मत आपस में जंग करके फना होगी, अब जो कुछ होने वाला है कलम उसको ल गड़ते हुए दिखाई देंगे, आज के इस दोर में आप देखेगी किस तरह से एक मुसल्मान दूसरे मुसल्मान के खुन के प्यासे बने हुए है, और एक दूसरे का कतल करने में लगे हुए है, तरहा तरहा के फिरकों के नाम पर एक दूसरे के दुश्मन बने हुए है जितना नुकसान आज तक एक मुसल्मान दूसरे मुसल्मान का कर रहे है उतना नुकसान तो आज तक मुसल्मानों का काफिरों ने भी नहीं किया होगा इसलिए हम सब को चाहिए कि हम सब अल्ला के पैरे नबी ﷺ के दामन को मजबूती से थाम ले और इन फिरका परस्ती को छोड़ दे और हम सब एक उम्मती बन जाए और आपस की नफरतों को खतम कर दे और ये सोचने लग जाए कि एक मुसल्मान दूसरे मुसल्मान का भाई है हम सब मुसल्मान आपस में भाई है और हम सब आपस में प्यार और महबत के साथ में रहे दोस्तो फतेह मक्का के एक रोज अल्ला के प्यारे नबी हजरत महम्मद मुस्तफा सल्लाला अलेहुसल्म मक्का में एक मकान की दिवार से टेक लगाए हुए बैटे थे और अपने किसी एक गुलाम के साथ में गुफ्तगू फर्मा रहे थे आप जिस मकान के पास में बैटे हुए थे वो मकान एक काफिरा औरत का था वो औरत आप से बहुत नफरत करती थी इसलिए उसने जब अल्ला के नबी की आवाज मुबारक सुनी तो वो औरत बुग्ज हसद और नफरत की वज़ा से उसने अपने मकान की सारी खिड़कियों को बंद कर लिया ताकि आप सलिए लाहुत आला अलेहिवसलम की आवाज मुबारक उसके कानों तक ना पड़े उसको आपकी आवाज सुनाई ना दे इतने में थोड़ी देर के बाद में हजरत जिब्राईल अलेहिसलम आपकी बारगा में हाजिर हुए और अर्ज़ करने लगे आए अल्ला के रसूल आप जिस मकान की दिवार से टेक लगा कर खड़े है ये मकान एक काफिरा औरत का है और इस मकान में रहने वाली काफिरा औरत ने बुग्ज और हसत के वज़ा से अपने मकान की खिड़कियों को बंद कर लिया है ताकि आपकी आवाज उसको सुनाई ना दे मगर ऐए अल्ला के नबी अल्ला ताला फरमाता है कि मेरे प्यारे हबीब की पुष्ट मुबारक इस मकान की दिवार के साथ में मस्क कर गई है इसलिए अल्ला नहीं चाहता कि अब इस मकान में रहने वाली ये औरत दोजक में चली जाए ऐ अल्ला के नबी इस काफिरा औरत ने अपने मकान की खिड़कियों को बंद कर लिया है और हमने उसके दिलों के खिड़कियों को खोल दिया है दोस्तो हजरत जिबराईल अले सलम का बस इतना कहना था कि उस औरत की अपने घर के अंदर बैटे बैटे ही दिल की दुनिया बदलने लगी वो बेकरार होकर घर से बाहर निकली और आकर अल्ला के प्यारे नभी के कदमों में गिर गई और फिर वो मुसल्मान हो गई उसने फिर रो रोकर सच्चे दिल से कहा ला इलाह इल्लाह महम्मद ररसूल अल्लाह एय अल्ला के पैरे रसूल मैं इस बात को मानती हूँ कि आप ही अल्ला के सच्चे रसूल है और मैं सच्चे दिल से आप पर इमान लाती हूँ दोस्तों कुर्बान जाए हमारे नभी सललालाहु तालाहु आले असलम की शान पर जिधर जिधर वो गए करम करते ही गए किसी ने मांगा या ना मांगा मगर आप सबकी जोलिया भरते गए सुभान अल्ला पहरे दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करे, शेयर करे, अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर करे हम मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए असलाम आलेकूम, अल्लाहाफ़े